दोस्तों प्यारे बच्चों नमस्ते आज हम कच्छा दसके NCRT के बिज्ञान के किताब से अध्या एक रसानिक अपकिरिया योम समी करके अंतरगत अभ्यास प्रस्ण 15 कहने जा रहे हैं अभ्यास प्रस्ण क्या कहता सबसे पहले हम प्रस्ण को पढ़ेंगे उसके बाद समझेंगे तो प्रस्ण हमारा कहरा है और छेपड़ आपकिरिया से आप क्या समझते हैं उदहर देकर समझाईए और छेपड आप किरिया से आप क्या समझते हैं उदाहर देकर समझाएए सबसे पहले और छेपड का मतलब समझेंगे और छेपड का मतलब होता है जिस तरह से यह हमारे पास परकनली हो यह हमें एक परकनली रखते हैं या कोई पात रखते हैं इसमें क्या मिलाते हैं पानी और मिट्टी पानी और क्या करते हैं मिट्टी क्या करते हैं मिलाते हैं और मिला करके थोड़े दिर रख देते हैं पानी और मिट्टी क्या करते हैं ऐसे मिला देते हैं और उसके बाद थोड़े दिर बाद क्या होता है इसी पात्र में जो यह परक नली हो सकता है या कोई पात्र हो सकता है तो क्या होता है मिट्टी ऐसे नीचे बैठ जाती है मिट्टी ऐसे नीचे बैठ जाती है और पानी क्या होता उपर हो जाता है यह मिट्टी नीचे हो जाती है और पानी क्या होता है उपर हो जाता है तो इस तरह से यह जो पानी उपर ह गया यह जो हमारे पात्र में पानी क्या हो गया ऊपर हो गया तो इसमें जो मिट्टी नीचे बैठ गई इसी को क्या कहते हैं आउच्छेपड यानि ठोस अवस्था अलग का होना यानि किसी बिलियन में यदि कोई पदार्थ है यदि वो दरव अवस्था में है यदि पूरा दिर बाद क्या होता है दरव अवस्था में चेंज हो जाता है यानि पानी उपर हो जाता है और ये ठोस अवस्था में नीचे बदल जाता है तो ये ठोस अवस्था में बदलना क्या कहलाता है और छेपड कहलाता है दूद से पनीर बनाना और छेपड का उदार है दूद क् द्रोवस्था में होता है पानी की अवस्था में होता है दूद के नीचे कोई चीज जमा नहीं होता है यह दूद के अंदर हम नीबू निचोड देते हैं या एसिट डाल देते हैं तो दूद हमारा क्या होता फट जाता है और फट जाने का मतलब है जो हमारा नीबू था वो भी दरवस्था में था और जो दूद था वो भी दरवस्था में था उसमें हम दोनों को एक दूसरे में मिलाया और दरवस्था में होने के बावजूद भी उसमें क्या हुआ एक किरिया हुआ और किरिया होने के बाद दूद हमारा फट गया और नीचे क्या हो गया ठोस अवस डाल करके उसे पनीर बनाना कहलाता है आउच्छेपड कहलाता है इस तरह से आउच्छेपड को समझेंगे अब हम आउच्छेपड का रसानिक समीकड भी लिखने जा रहे हैं उस समीकड को इमाध्यम से भी हम समझेंगे तो समीकड हमारा है sodium sulfate यह हमारा क्या है sodium sulfate है sodium NaSO4 यह हमारा sodium sulfate है और sodium क्या है sodium sulfate यह जलिये billion होता है sodium sulfate sodium की से एक होती है एक से और sulfate की दो होती इसलिए दो लिखा यह ने 2SO4 यह क्या है जलिये billion इसलिए हम क्या लिखेंगे AQ AQUES यानि जल द्रोवस्था में रहता sodium sulphate क्या है द्रोवस्था में यह मिलता है आप क्या कर सकते हैं आपने सहर के जहां science का उपकड़ मिलता है रसानिक बिग्यान का उपकड़ मिलता वहां से खरीद के ला सकते हैं अगला है बेरियम कुलराइड क्या करते हैं बेरियम कुलराइड ये भी आपके परियोगसाला के दुकान से जहां सहर में मिलता है परियोगसाला के दुकान होती है वहां से बेरियम कुलराइड भी हम खरीच सकते हैं तो ये भी क्या है जलिये बिलियन है ये क्या है जलिये बिलियन है ए अदला बदली हो रहा है दुएक विस्थापन अब करिया है सोडियम क्लोरीन के साथ जूड़ जाता है और बेरियम क्या होता है सल्फेट के साथ जूड़ जाता है तो यह बनता है बेरियम सल्फेट इसके बाद बनता हमारा sodium chloride, यह sodium chloride बनता है, इनने, इनने Cl, यह sodium chloride बनता है, यह नमक हमारा है, यह नमक बनता है, इसे sodium chloride भी कहेंगे, sodium, sodium, sodium chloride, chloride, यह sodium chloride हो गया, लेकिन यह जल अवस्था में होता है, यह कैसे अवस्था में होता है, एक्वेस अवस्था में होता है यह हमारा सोडियम क्लॉराइड क्या होता है एक्वेस अवस्था में जली अवस्था में होता है तो यह भी जली अवस्था में है यहाँ भी जली अवस्था में है लेकिन जो है बेरियम सल्फेट क्या होता है बेरियम सल्फेट होता है और छेप अवस्था में होता है क्या होता है और छेप अवस्था में होता है यानि हमारे अभिकारक पदार्थ क्या थे यह जली अवस्था में थे और दोनों जली अवस्था में अभिकारक पदार्थ के बाद जो किरिया होता है नीचे क्या होता है ठोस के रूप में और छेप जमा हो ज जाता है और द्रो के रूप में यह sodium collide हमको मिलता है तो इस तरह से किसी भी रसानिक पक्रिया में जब दो पदार्थ आपस में मिलते हैं और दोनों जलिये पदार्थ होते हैं दूद की तरह से होते हैं पानी की तरह से होते हैं आपस में जब मिलते हैं तो जिस तरह से हमारा प इस तरह की अबकिरिया को जो इस तरह की अबकिरिया को आउचेपड अबकिरिया कहते हैं तो इस तरह से हमने आउचेपड अबकिरिया को समझा अब आउचेपड समीकड को क्या करेंगे संतुलित भी करेंगे संतुलित है नहीं क्योंकि बिना संतुलित समीकड को हम लिखेंग परिच्छा में लिखेंगे तो हमारा नमबर कट जाएगा इसलिए समीकड को संतुलित भी करेंगे यहां हमारा सोडियम दो परमाड़ है यहां एक है और क्लोरीन भी दो है तो दो से गुड़ा कर देंगे तो हमारा समीकड क्या हो जाएगा संतुलित दो सोडियम हो गया दो सो इकड़ लिखेंगे तभी उस प्रस्ण का पूरा अंख हमको बोड़ परिच्छा में या किसी एकजाम में मिलेगा नहीं तो कुछ न कुछ अंख हमारा कड़ सकता है अब हम इनका नाम करड़ भी कर देते हैं sodium sulfate इसका नाम है sodium sodium sulfate sodium sulfate और अगला है हमारा barium chloride इसका नाम है barium barium chloride और इसका नाम हमारा है इस योगिक का नाम है barium sulfate barium sulfate sulfate